कानपूर के अरपती इत्र कारोबारी प्यूश जेन की आखरकार गरफतारी हो गई है करीब 50 घंटे से भी ज्यादा लंबी पूचताच के बाद रविवार को प्यूश जेन को गरफतार किया गया जिसके बाद प्यूश जेन की पहली रात कानपूर के काकादेव थाने में गुजरी कारोबारी प्यूश जेन सोमवार की सुबह एक कमरे में कमबल ओड कर फर्श पर सोता हुआ दिखाई दिया कारोबारी को थाना परिसर में बने महिला हेल्प डेस्क के केबिन में सोने के लिए जगह दी गई थी इसके बाद कारोबारी प्यूश जेन को पुलिस की कड़ी सुरक्षा के बीच मेडिकल चेकप के लिए ले जाया गया जहां से उसे कानपूर कोर्ट में पेश किया गया बताये जा रहा है कि स्पेशल मजिस्ट्रेट की कोट में कारोबारी प्यूश जैन की पेशी के DGGI एमदबाद की टीम नेट प्रांजित रिमांड भी मांगी है पर गारी एक लगाए गई है उससे मजिस्ट्रेट के यहां पेश किया जाएगा थे संते पहले तप्स्रीच है यूश जैन की बात में अप्तल उसका रात में रात में उसको काका पे उत्वार लाए गया थे जो जी एस्टी का हड़ाओ के जकार्टों में तो काका देव दरसल डिरेक्टर जन्रल ओफ जी एस्टी इंटेलियेंस एमदबाद की टीम बीते गुरुवार को इत्र कारोबारी के ठिकानों पर चापिमारी कर रही है चार दिनों की चापिमारी में उसके घर की दीवारों और अलमारियों ने टीम ने 257 करोड की नकदी बरामत की है तरज पर यहां भी SBI की टीम सुमवार की सुबह नोट गिरने वाली तीन मशीन लेकर प्यूश जैन के मकान पर पहुँशती है प्यूश जैन के घर में भी दो दिन पहले इसकी खुद की ही नोट गिरने वाली एक मशीन पहले ही मिली थी अब उन सभी मशीनों की मदद से नोट गिरने का काम शुरू हो चुका है हाला कि अभी तक जाच अफसरों को 500 चाबिया मिली लेकिन ताले 109 मिले हैं DGI के चापे में अभी तक करीब 1000 करड़ रुपे की संपत्ती का खुलासा हो चुका है चापे मारी में नकदी और गोल्ड के साथ बड़ी संख्या में प्रोपटी के भी दस्तावेज मिलने शुरू हो गए हैं अभी तक कानपूर में 4, कन्योज में 7, मुंबई में 2, दिल्ली में 1 और दोबई में 2 प्रोपटी की बात सामने आई है इन में लगबग सभी समपतियां सरवाधिक पौश इलाकों में खरीदी गई हैं कानपूर से अमरीश्तिरपाथी की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद